Bigg Boss में अब तक का गेम काफी मजेदार रहा। बुधवार को शो में कैप्टनसी टास्क हुआ, जिसमें Kavita Kaushik को मुखिया बनाया गया। इस टास्क में दो परिवारों के रूप में जैस्मिन भसीन और Rubina dilaik को दो अलग-अलग परिवारों में बांटा गया था। अब उन्हें किचन, बेडरूम और बाथरूम की दावेदारी दी गई थी, जिसमें कविता ने अपना फैसला सुनाया, जहां वे टास्क में घर वालों की नजर में पक्षपात करती नजर आई। Rubina dilaik ने Kavita Kaushik की कैप्टनसी के तहत काम करने से सीधे मना कर दिया। उन्होंने कहा कि उन्हें Kavita Kaushik की कैप्टनसी से दिक्कत है। इसके बाद कविता ने Rubina से इसकी वजह पूछी और कहा कि उन्हें काम ना करने का कोई अधिकार नहीं है। इस दौरान दोनों में काफी कहासुनी हुई। Rubina ने सुबह का नाश्ता बनाने से मना कर दिया, वहीं Abhinav ने भी शांति से बर्तन धोने से इनकार कर दिया। कविता ने Abhinav शुक्ला से पूछा कि क्या वे नाश्ता बनाएंगे। इस पर Abhinav भी इनकार करते दिखे। Rubina के साथ कविता की हुई बहस में कविता ने Rubina को कहा था कि उनका चेहरा इतना भी खूबसूरत नहीं है कि वे इसमें इंटरेस्टेड हो। इस बात पर Abhinav अपनी नाराजगी जताते हैं और कहते हैं, आपका चेहरा भी इतना खूबसूरत नहीं कि उसे कोई देखे। इसके बाद एक और मौके पर जहां Abhinav दिन में सोते हैं तो कविता उनके सामने तालियां मारकर उन्हें जगाने की कोशिश करती है। इसके बाद दोनों में एक बार फिर से बहस हो जाती है। कविता कैप्टनसी की दावेदार नहीं बन सकती, इसलिए उनके अलावा बाकी घर वाले इस टास्क में शामिल होंगे। इस टास्क में जैस्मिन के परिवार में अली, राहुल, Nikki होंगे। उनके हिस्से में बाथरूम का हिस्सा है। दूसरा परिवार Rubina का है, जिसमें Abhinav, एजाज और पवित्रा शामिल है। उनके हिस्से में किचन का एरिया है। इस टास्क में जो जीतता है वो कैप्टन होगा। टास्क डिस्कस करने को लेकर जब Abhinav उनसे पूछता है तब Rubina कहती है कि उन्हें बाथरूम जाना है। ये सुन Abhinav Rubina पर भड़क जाते हैं कि उन्हें जब भी कुछ बात करनी होती है तब भी वे बहाना लेकर आ जाती है। बंटवारा टास्क में जैस्मिन कहती है कि वे किचन की दावेदारी इसलिए रखती है कि Rubina ने खाना बनाने से मना कर दिया। Rubina को कैप्टनसी से परेशानी है, पर वे दूसरों को भूखे पेट नहीं रख सकती। वे कहती है कि कविता से अली और जैस्मिन के दुश्मनी ज्यादा है, पर उन्होंने कभी खाने पर गुस्सा नहीं निकाला। Rubina इसकी वजह एक तो कैप्टनसी बताती है, दूसरी वजह फ्लू होना बताती है। लेकिन कविता जैस्मिन के पक्ष में अपना फैसला सुनाती है और किचन की दावेदारी में जैस्मिन के परिवार को विजेता घोषित करती है। Rubina ने अली पर आरोप लगाते हुए कहा कि बेडरूम में तोड़फोड़ हुई थी। अपना पक्ष रखते हुए जैस्मिन कहती है कि वहां अली ने ही मकड़ी के जाले दिखाए थे। जब Abhinav को बेडरूम की जिम्मेदारी दी गई थी तो उन्होंने वहां ठीक से सफाई नहीं की थी। दोनों परिवारों में काफी कहा सुनी हुई। इस पर कविता ने Rubina के परिवार के हक में अपना फैसला सुनाया और उन्होंने Rubina के परिवार को विजेता बताया। Nikki ने कहा कि बेडरूम की दावेदारी में कविता ने खुद को निष्पक्ष दिखाने के लिए जो वजह दी वो गलत थी। Abhinav ने भी कहा कि कविता ने जो कारण बताया वो सही नहीं था। सबसे पहले Nikki Rubina की टीम के पास आती है और कहती है कि उन्हें रात में पहनने के लिए कपड़े प्रेस करने हैं और इसीलिए उन्हें प्रेस चाहिए।
इस पर Rubina की टीम की ओर से जवाब आता है कि प्रेस जरूरी नहीं है। फिर Abhinav जैस्मिन की टीम के पास जाते हैं और प्याज मांगते हैं, जिस पर जैस्मिन कहती है कि प्याज ज़रूरी नहीं है और वो ये देने से मना कर देती है। बात बढ़ती है और फिर दोनों परिवारों के बीच तनाव शुरू हो जाता है। बुधवार के शो में टास्क पूरा नहीं हुआ। बाथरूम की दावेदारी अभी बाकी है। आगे के शो में Rubina और जैस्मिन के बीच लड़ाई देखने को मिलेगी। अब तक चली आ रही उनकी दोस्ती किस मोड़ पर आती है, ये देखना दिलचस्प होगा। इसके अलावा Abhinav और Rubina में भी तनाव बढ़ते नजर आ रहे हैं।